हेलो बच्चों, इस विडियो में हम घन, क्यूब और घनाब, क्यूबॉइड को नापना सीखेंगे गगू अपनी दुकान में बेचने के लिए इस तरह के घन आकार के ब्लोक्स लाया है हर घन आकार के ब्लोक्स की सभीब हो जाएं एक सेंटिमीटर की है मैं इन्हें एक घन आकार के डिब्बों में पैक करके बेचूंगा ये सोचकर गगू ने घन आकार के डिब्बे खरीद लिए लेकिन हर डिब्बे में कितने एक सेंटिमीटर के घन आएंगे गगू सोचने लगा फिर गगू ने उन घन आकार के डिब्बो में से एक डिब्बे के किनारे की लंबाई को ना पा अच्छा इस घन आकार के डिब्बे की लंबाई दस सेंटिमीटर है और इन घन आकार के हर ब्लोक की भुजाएं एक सेंटिमीटर की है इसका मतलब इस डिब्बे की लंबाई दस घन के बराबर है अब मैं इस डिब्बे की चोड़ाई नाप लेता हूँ डिब्बे की चोड़ाई भी दस सेंटीमीटर है इसका मतलब इस डिब्बे की चोड़ाई भी दस घन के बराबर है अब गगु ने डिब्बे की उचाई नाप लिए डिब्बे की उचाई भी दस सेंटीमीटर ही है इसका मतलब डिब्बे की उचाई दस सेंटीमीटर वाले घनों के बराबर है या मुझे एक सेंटीमीटर वाले घनों की दस परते बनानी होंगी चलो मैं पहले पता लगा लूँ कि डिब्बे की एक परत में कितने सेंटीमीटर वाले घनाएंगे डिबे की लंबाई में दस घनाएंगे और इसकी चोड़ाई में भी दस घनाएंगे इसका मतलब इसकी एक परत में दस गुना दस या सो घन होंगे और डिबे में ऐसी दस परते होंगी इसका मतलब इस घनाकार के डिबे में सो गुना दस या खजार हन होंगे क्योंकि गत्य की मोटाई ना के बराबर है इसलिए डिबे में रखे घनों द्वारा गीरी गई कुल जगा डिबे के द्वारा गीरी गई कुल जगा के बराबर होगी लेकिन किसी भी वस्तू द्वारा गेरी गई जगा तो उसका आयतन वॉल्यूम होती है इसलिए डिब्बे का आयतन वॉल्यूम उसमें रखे घनों के बराबर होगा इसका मतलब इस घनाकार के डिब्बे का आयतन एक हजार घनों के बराबर है गगु हजार हजार ब्लोक्स इन घन आकार के डिबों में पैक करके बेचने लगा कुछ ही दिनों में गगु के ब्लोक्स मार्किट में प्रसिद्ध हो गए अब गगु ने सोचा कि वो इन ब्लोक्स को घनाब क्यू बॉइड आकार के डिबों में बेचेगा बच्चों, अगर गग्गु द्वारा खरीदे घनाब आकार के डिब्बों की लंबाई, चोड़ाई और उचाई ये है तो क्या आप बता सकते हैं कि हर घनाब क्यूबॉइड आकार के डिब्बे का आयतन, वॉल्यूम कितने सेंटीमीटर घनों के बराबर होगा? आप चाहे तो विडियो को रोख कर इसका उत्तर ढूण सकते हैं घनाब आकार के डिब्बों की लंबाई 12 सेंटीमीटर है इसका मतलब घनाब आकार के डिब्बे की लंबाई 12 घनों के बराबर होगी ठीक उसी तरह से घनाब आकार के डिबबे की चौड़ाई 5 cm है जो 5 घनों के बराबर होगी और घनाब आकार के डिबबे की उचाई 4 cm है जो 4 सद्धनों के बराबर होगी इसका मतलब इस डिब्बे में सेंटीमीटर घनों से बनी चार पड़ते होंगी डिब्बे की लंबाई में 12 घन होंगे और चोड़ाई में 5 घन इसलिए घनाब आकार के डिब्बे की एक परत में 12 गुणा 5, 60 घन होंगे और क्योंकि डिब्बे में ऐसी 4 पड़ते होंगी डिब्बे में कुल 60 गुणा 4, 240 हन होंगे दूसरे शब्दों में घनाब आकार के डिब्बे का आयतन वॉल्यूम 240 सेंटीमीटर घनों के बराबर होगा गगु ने अपने घनाब आकार के नए डिब्बो में वो सेंटीमीटर घन भर लिए और देखते ही देखते उसके ब्लोक्स और भी लोग प्रिय हो गए बच्चो इस विडियो में हमने घन, क्यूब और घनाब क्यूब आइड को नापना सीखा अगले विडियो में हम कुछ दिल्चस्प उदाहरणों द्वारा इसके बारे में और जानेंगे प्रुड़ से बचल है